टीवी रियालिटी शोव बिग बॉस सीजन 14 का खिताब अपने नाम करने के पाद टीवी एक्टरस रुबिना दिलेक जश्न में डूबी हुई है रुबिना दिलेक अपने फैमली मेंबर्स पती अभिनव शुकला और अपने क्लोस फ्रेंड्स के साथ भरपूर मस्दी करती हुई दिखाई दे रही है वहीं इसे बेच रुबिना का एक वीडियो सोशल मेडिया पर तेजी से वाइरल हो रहा है और इस वीडियो के सामने आने के बाद खुलासा हुआ है कि किस तरह से रुबिना दिलेक जैस्मीन भसीन और एलिकोनी का मच्चा कोडाती हुई नजर आ रही है दरसल जानकरी के आप सभी को बता दे कि बीते सौंबार की रात राहुल महाजन की घर पार्टी हुई थी और इस पार्टी में रुबिना दिलेक, अभिनव शुकला, नैना सिंग और अर्शी खान शामिल हुए ऐसे में देखा जाए तो नैना सिंग ने इंस्टेग्रेम पर एक वीडियो भी शेयर किया और इस वीडियो में नैना के साथ राहुल महाजन की पतनी नतालिया इलिना भी नजर आई है हम किसी कारण वर्श आपको वीडियो तो नहीं दिखा सकते हैं लेकिन इस वीडियो के चलते सोशल मीडिया पर बवाल मच गया है दरसल इस वीडियो के पीछे आवाज सुनाई दे रही है रुबिना और अभिनव की और रुबिना और अभिनव जैस्मीन का जिक्र करते हुए सुनाई दे रही है जानकारी के लिए आप सभी को बता दें कि इस वीडियो में रूबिना की आवाज पीछे से आ रही है और वहें पूछ रही है कि जैस्मीन के घर कौन जाएगा वहीं अभिनव कहते हैं वहें कौन है ऐसे में अर्शी कहती हैं कि अली और रूबिना की बहन जियोतिका और अर्शी फिर जोर जोर से हसने भी लगती हैं ऐसे में देखा जाए तो इस वीडियो के सामने आ जाने के बाद सोशल मीडिया पर अले गौनी ने प्रतिकरिया दी है एली गौनी ने ट्विट किया है और लिखा है जैसमीन ही मेरा घर है लेकिन फिर भी जैसमीन के घर हम जाएंगे और फिर क्या इसके बाद एली ने हैस्टेग ट्रेंड कर दिया है एली ने लिख दिया है हैस्टेग जैसमीन के घर हम जाएंगे ऐसे में देखा जाए तो जै जैसमीन ने लिख दिया है, I know that all my fans love me madly and every day of mine is filled with happiness and positivity. My big boss journey is over and it was incredible because of your love. Now I want to you all to let go of all the negativity and ignore and avoid what doesn't spread happiness. जी हाँ, इसके अलाबा जैसमीन ने लिखा है, letting go want mean that you guys stopped caring till we don't let go. We can't forgive this situation till the situation is not over. We cannot move forward and moving forward and flying high is what we need to do. Guys, let's give up what ways us down and fly, fly और हाट इमोजी भी शियर किया है. Well, जैसमीन के इस ट्विट के सामने आने के बाद, अब सोशल मीदिया पर fans hashtag trend करते हुए नजर आ रहे है. टीम जैसले लिखती है, you can already see the difference between the two. वहीं, one is like their idol spreading negativity and the other one answering back with positivity. Let's maintain our dignity and not to stop down to their level. जैसमीन के घर हम जाएंगे. वहीं, एक यूजर ने लिखा है, nothing more to save friends, family and fans are here to love, जैसमीन के घर हम जाएंगे. इतना ही नहीं, जैसमीन के fan club ने लिखा है, रूबिना दीदी, after seeing the trending list, जैसमीन के घर हम जाएंगे. जी हाँ, यहाँ पर एक meme भी share किया है, जिस पर लिखा है, मेरा तो इतना life खराब हो गया. और इस तरह से, जैसमीन के फैंस, रूबिना का मच्चा कोड़ाते हुए भी नजर आ रहे हैं. वहीं टीम जैसमीन ने लिखा है, no caption needed, जैसमीन के घर हम जाएंगे. जी हाँ, दोस्तों, जानकरी के लिए आप सभी को बता दें कि, जैसमीन के घर हम जाएंगे, ट्रेंड कर रहा है, वहीं, इसके साथ-साथ, stop being jealous of रूबिना भी ट्रेंड कर रहा है. ऐसे में देखा जाएंगे, तो सोशल मीडिया पर इस तरह से, फैंस, जैसमीन भसीन को सपोर्ट करती हुए नजर आ रहे हैं. इसके साथ-साथ, यहाँ पर एक यूजर ने लिख दिया है, there are reasons why she is queen. As usual, she asked us to ignore and negativity, wanting to spread positivity, despite all the trolling. The way she has remained positive throughout is truly inspiring. I am so-so proud to stand you, जैसमीन भसीन. Hashtag जैसमीन के घर हम जाएंगे. और इस तरह से, सोशल मीडिया पर जैसमीन की घर हम जाएंगे train कर रहा है. आप क्या कहते हैं, जैसमीन और रूपिना के बारी में यह आप पता सकती हैं, comment section में. फिलहाल के लिए हम चलते हैं, तब तक के लिए आप देखते रहे हैं, next 9 news.